congress के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने मौजूदा समय में देश की रक्षा नीति को वैश्विक स्वीकृति मिलने से जुड़े गृह मंत्री अमित शाह के बयान को लेकर सोमवार को उन पर शायराना अंदाज में निशाना साधा था, जिसका जवाब रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भी शायराना अंदाज में ही दिया। और ऐसे में अब राहुल गांधी ने एक बार फिर ट्वीट कर राजनाथ पर पलटवार किया है। उन्होंने कहा कि एक बार जब रक्षा मंत्री की हाथ के चिन्ह पर टिप्पणी पूरी हो जाए तो वो जवाब दे सकते हैं कि क्या लद्दाख में चीन ने भारतीय क्षेत्र पर कब्जा कर लिया है। गौरतलब है कि सोमवार को राहुल गांधी ने लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा पर गतिरोध का हवाला देते हुए ट्वीट किया था, जिसमें राहुल के निशाने पर अमित शाह थे। और ऐसे में रक्षा मंत्री राजनाथ ने इसके जवाब में लिखा था कि मिर्जा गालिब का ही शेर थोड़ा अलग अंदाज में है, हाथ में दर्द हो तो दवा कीजिए, हाथ ही जब दर्द हो तो क्या कीजिए। और इसके बाद congress नेता राहुल गांधी ने फिर से bjp नेताओं को आड़े हाथ लेने की कोशिश की है।